और बता दें आपको इस बीच बड़ी खबर सामने आ रही है दिल्ली से। दिल्ली से इस वक्त की बड़ी खबर, ed ने खटखटाया supreme court का दरवाजा। जमीन घोटाले में supreme court में अपील की है, ed की तरफ से की गई है। हेमंत सोरेन की जमानत को चुनौती दिया है ed ने, तो jharkhand हाई कोर्ट से मिली है जमानत। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, ed ने supreme court का दरवाजा खटखटाया है। जमीन घोटाले में supreme court में अपील और हेमंत सोरेन की जमानत को चुनौती दिया है ed ने। तो jharkhand हाई कोर्ट से मिली थी हेमंत सोरेन को जमानत। और ज्यादा जानकारी के लिए दिल्ली से हमारे संवाददाता सुशील पांडे फोन लाइन पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं। सुशील, देखिए ed ने अब supreme court का दरवाजा खटखटाया है, क्या कुछ अपडेट है फिलहाल?
जी देखिए, साफ तौर से jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को जो जमीन घोटाले के मामले में उन्हें हाल ही में हाईकोर्ट से जमानत मिली थी, उस पूरे मामले को लेकर अब ed supreme court पहुंच गई है और supreme court ने हाईकोर्ट के आदेश को supreme court में चुनौती दी है। हालांकि ed ने अपनी याचिका में ये कहा है कि हाईकोर्ट के आदेश को तत्काल रद्द किया जाए। ed ने कहा है कि हाईकोर्ट की जो टिप्पणियां हैं इस पूरे मामले में हेमंत सोरेन को लेकर वो पक्षपातपूर्ण है और इसलिए जो टिप्पणी की गई हाईकोर्ट की वो सही नहीं है।
जी
कोर्ट ने कहा था कि प्रथम दृष्टया में हेमंत सोरेन के खिलाफ कोई मामला नहीं बनता और इसी पूरे प्रकरण को लेकर अब ed supreme court पहुंच गई है।
जी
देखना बेहद अहम होगा कि जिस तरफ एक तरफ हेमंत सोरेन ने मुख्यमंत्री की कुर्सी संभाली है और उसके बाद अब ed ने इस पूरे मामले को supreme court में चुनौती दी है, तो ऐसे में आने वाले दिनों में हेमंत सोरेन की मुश्किलें बढ़ती हैं या नहीं, लेकिन फिलहाल ed ने हाईकोर्ट के आदेश को supreme court में चुनौती दे दी है।
जी बिल्कुल सुनील। और देखिए आज ही हेमंत सोरेन ने माफ कीजिएगा, हेमंत सोरेन ने आज अपने मंत्रिमंडल का विस्तार किया है और मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली है। लेकिन अब क्योंकि ed की तरफ से एक बार फिर से supreme court में कहा गया, दायर की गई है ये याचिका की अब कार्रवाई की जाए, ed ने दरवाजा खटखटाया supreme court का, तो क्या आने वाले दिनों में हेमंत सोरेन की मुश्किलें बढ़ सकती हैं?
फिलहाल हेमंत सोरेन को हाईकोर्ट से जमानत मिली है। हाईकोर्ट ने तमाम तथ्यों को देखा है, परखा है और उस आधार पर जमानत उनको दी गई है।
जी
लेकिन ed ने supreme court में जो अर्जी दाखिल की है उसमें हाईकोर्ट के आदेश पर सवाल खड़ा किया है और ये कहा है कि जब इस पूरे मामले में इन्वेस्टिगेशन चल रही है और इस पूरे मामले में हेमंत सोरेन अक्यूज्ड है, तो ऐसे में हाईकोर्ट का ये कह देना कि इस पूरे मामले में प्रथम दृष्टया में हेमंत सोरेन के खिलाफ मामला नहीं बनता, वो जांच को कहीं ना कहीं भटका सकता है और इसीलिए ed supreme court पहुंची है।
ठीक
लेकिन इस पूरे मामले में अगर देखा जाए तो राजनीति का उछाल जरूर आएगा आने वाले दिनों में, क्योंकि इस पूरे मामले में लंबे समय से हेमंत सोरेन ने कहा है कि केवल राजनीतिक उठापटक की वजह से इस पूरे मामले को खींचा जा रहा है।
जी ठीक है सुशील, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी के लिए।